तो जैसे कि अब आप देख सकते हो कि अभी हमारा जो profile है ना वो अनलॉक हो चुका है। यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है you unlocked your profile. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में, जहाँ हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे जो है अगर आपने facebook की profile को लॉक करके रखा है, जैसे कि आप देख सकते हो ये है मेरी profile और मैंने जो है you locked your this profile, तो यानी कि मैंने जो अपना profile है ना उसे लॉक करके रखा है। अगर आपको ये जो लॉक profile होती है उसे अनलॉक करना है तो आप कैसे कर सकते हो, यही मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपने भी आपकी profile को कुछ इस तरीके से लॉक करके रखा है, जैसे कि आप देख सकते हो टेक, टेक्नो लॉक्ड his profile, तो अगर आपको इसे अनलॉक करना है ना तो बहुत ही सिंपल सा तरीका है। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको आपका facebook का जो ये होता है ना अकाउंट, उसे ओपन कर देना है। तो अब जैसे आप आपके facebook के अकाउंट को ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो दिखाई देगा। अब जैसे आप आपके facebook के अकाउंट को ओपन करोगे तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ये जो आपका profile वाला आइकॉन होता है ना, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे profile वाला आइकॉन पे तो आपको कुछ इतने सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर ऐसे स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करोगे तो इतने सारे ऑप्शंस हमें जो है वो दिखाई दे रहे हैं। तो इनमें से आपको क्या करना है, सबसे फर्स्ट वाला ऑप्शन जो होगा ना, सेटिंग एंड प्राइवेसी, इस पर क्लिक करना है। और जब आप इस पर क्लिक करोगे तभी ही ये सब ऑप्शंस ओपन होंगे। और जैसे ही ये सब ऑप्शंस ओपन होते हैं तो अब आपको क्या करना है, ये वाला जो आइकॉन है ना सेटिंग्स वाला, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे सेटिंग्स वाले ऑप्शन में तो यहाँ पर आप देख सकते हो profile, पर्सनल इन्फॉर्मेशन और बहुत सारे ऑप्शंस जो है वो अभी हमें दिखाई दे रहे हैं। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, ये जो profile सेटिंग वाला ऑप्शन है ना इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे profile सेटिंग वाले ऑप्शन में तो ये आप देख सकते हो privacy, profile locking, profile and tagging, बहुत सारे ऑप्शंस जो है वो अभी हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो अब दोस्तों आपकी जो लॉक profile है उसे अनलॉक करने के लिए यहाँ पर आपको जो profile लॉकिंग वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है ना, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे profile लॉकिंग वाला ऑप्शन पे तो ये आप देख सकते हो you locked your profile, यानी कि अभी करंटली हमारा जो profile है वो लॉक है, यानी कि कोई भी हमें बिना फॉलो किए जो है, बिना हमें हमारे फ्रेंड जो नहीं है वो सब हमारे फ़ोटोज़ नहीं देख सकते। तो अगर आपको इसे अनलॉक करना है तो आपको सिंपली अनलॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे अनलॉक वाले ऑप्शन पे तो अभी हमें यहाँ पर जो है नीचे की तरफ एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि है अनलॉक your profile. तो आप जैसे ही क्लिक कर दोगे अनलॉक your profile वाला आइकॉन पे तो यहाँ पर अभी हमारा जो profile है ना वो अनलॉक हो चुका है। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.